जाओ को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। जाओ को इंग्लिश में आप गो या गो अवे कह सकते हैं, गो या गो अवे। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि दुकान पर जाओ और कुछ किराने का सामान खरीदो या खरीद लाओ, तो आप कह सकते हैं go to the store and buy some groceries. Go to the store and buy some groceries. या अगर आप ये कहना चाहें कि क्या आप पुस्तकालय जाकर ये किताबें वापस कर सकते हैं, तो आप कह सकते हैं can you go to the library and return these books. Can you go to the library and return these books. या अगर आप ये कहना चाहें कि आगे बढ़ें और बैठक शुरू करें, मैं शीघ्र ही आपसे जुड़ूंगा, तो आप कह सकते हैं go ahead and start the meeting, I will join you shortly. Go ahead and start the meeting, I will join you shortly.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।